जीवन में हर किसी को धन की विशेश जरुरत होती है जिसके लिए व्यक्ति जीवन भर मेहनत भी करता है और धन की चिंता में लगा रहता है लेकिन कुछ वास्तू के द्वारा भी आप धन कमाना आसान कर सकते हो आपको बता दें धन यश प्राप्ती के लिए लोग क्या क्या नहीं करते हैं पूजा करते हैं दान पुन के काम करते हैं लेकिन फिर भी उनके हाथ निराशा ही लगती है पैसा पानी की तरह बहने की बजाए आप घर में जानवरों को पाल कर ही अपनी पैसों की तंगी को दूर कर सकते हैं वैसे तो कुत्ता से हमेशा बच कर ही रहना चाहिए लेकिन कुत्ता ही धन प्राप्ति का सबसे अच्छा शुरोत होता है कुट्टे को घर में पालने से वे उसको शुबह साम खाना खिलाने से आए बढ़ती है और दौलत की प्राप्ति होती है लोग शायद ही जानते होंगे कि कुट्टा भैरव का सेवग माना जाता है मेडक अगर आप घर मेडक पालते हैं तो और भी शुबह है जरूर नहीं कि आप असली का मेडक ही पालें चाहें तो आप घर में पीतल का मेडक रख सकते हैं मेडग घर से बिमारियों को दूर रखता है रोजाना दफ्तर की तरफ निकलने से पहले मेडग को देखना ओफिस वालों के लिए शुभ माना जाता है तोता घर में तोता पालने से घर की परेशाणियों का पहले ही पता लग जाता है घोडा वास्तु की माने तो घोड़ा एश्वर्य का प्रती होता है घर में घोड़ा पालने से या उसकी प्रत्मा रखने से धनकी प्राप्ती और यश मिलता है कछुआ जैसे कि आप सभी जानते हैं कछुआ लक्षमी जी का वाहन होता है घर में कश्व को पालने से या पीतल या कश्वा रखने से धन की वर्षा होती है कश्वा दस अवतारों में से एक होता है इसलिए इसे लक्षमी का प्रतनिधी माना जाता है मच्छली घर में सुनहरे रंगी मच्छली को रखने से शुख सान्ती बनी रहती है खरगोश खरगोश देखने में क्यूट होते हैं साथ में इनको पालने से घर में सुख स्रमत्धी भी आती है नेक्स नाइन स्प्रेचल से आकाश की रिपॉर्ट